हावरा डिविजन में नॉन इंटरलॉकिंग कारी के लिए 10 दिसंबर से 21 दिसंबर तक कई ट्रेनों को रद करने के अलावा कई ट्रेनों के रूट में बदलाव किया गया है हावरा डिविजन में नॉन इंटरलॉकिंग कारी के लिए 10 दिसंबर से 21 दिसंबर तक कई ट्रेनों को रद करने के अलावा कई ट्रेनों की रूटों में बतलाव किया गया है परिणाम स्वरूप उत्तर बंगाल आने वाले कुछ परियतक पहले से ही परेशानी में है उनमें से कई ने इस ट्रेन पर आने के लिए अपने टिकेट भी बुक किये हैं और उनमें से कई के पास वापसी टिकट भी है इस तरह से देखा जाये तो ट्रेने रद किया जाना परियटकों के लिए बुरी खबर है रेलवे सूत्रों के मताबिक स्यालदा से अलिपूर द्वार जंक्शन पर चलने वाली कंचन कन्या एक्सप्रेस को 9 दिसंबर से 22 दिसंबर तक रद कर दिया गया है दिसंबर के महिने में डुवर्स और पहारियों पर परियटकों की संख्या सबसे अधिक होती है स्यालदा से डुवर्स जाने के लिए ज्यादातर परियटक इसी ट्रेन पर भरोसा करते हैं ऐसे में ट्रेन रद होने से लोग रिजॉर्ट्स होटलों में बुकिंग कैंसल कर रहे हैं लेकिन ट्रेन रद होने की ख़वर से विभिन परेटन संगठनों के मालिक और परियटक भी चिंतित हैं उत्तर पूर्वी सीमान्त रेलवे के सूत्रों ने कहा कि कोलकाता से उत्तर बंगाल तक चलने वाली अन्य 41 ट्रेनों का मार्ग बदल दिया गया है कंचनकन्या एक्सप्रेस रद होने के कारण उत्तर बंगाल राष्ट्रियव परिवहन निगम की ओर से कुछ विशेश बसों की ववस्था की गई है शाम पाँच बजे से आट बजे तक कोलकाता से सिलीगुडी के लिए चार विशेश बस सेवा प्रदान की जाएगी वहीं सिलीगुडी से कोलकाता के लिए शाम पाँच बजे से राथ आट बजे तक चार बसों की विशेश सेवा प्रदान की जाएगी ब्योर रिपोर्ट पाब्लिक टाइन्स बिगतो 16 पाशोर थोड़े फर्नीचर जगोते आपना थे फर्षाई एक्टाई नाम राजिस फर्नीचर एबार 9 रूपे नवशाजे गणपोती फर्नीचर जेखाने आपनारा पाबिन फिलेक्स, सेलो, SPPL करलान इतादी ब्रैंडिट कुम्पनीर बाडी एबंग ओफिसेर शोमुस्त फर्नीचर एर साथी गणपोती फर्नीचर मैनुफाक्चरर स्पेशल आइसे आचे स्टिल डोमेस्टिक आलमेरा, स्टिल ओफिस आलमेरा, ओफिस टेबल, रिवल्विंग चेर, विजिटर्स चेर, उडन बेड, एंजिरेंग, उड फर्नीचर ओ आरो अनेक कीचु एर स्वांगी गणपोती फर्नीचर एपाबिन एमायर शुभिधाओ जोगजोग कोड़ून, एनस्पी डोट, रानी गंच, आनुंदुलोग, बस टॉपिर निकोट, फोन नमबर 760-2363-191, 9333-100564